हेलो स्टूडेंट्स, तो आज इस वीडियो में हम पीवाईक्यूज करेंगे JEE MAIN 22 और 23 के, और टॉपिक है हमारा CURRENT ELECTRICITY। ये पहला question, a current of 15 milli ampere flows in the circuit as shown in figure. The value of potential difference between the points A and B will be. तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, कैसे सॉल्व करेंगे? तो आप देख रहे हैं चार रेजिस्टर्स हैं और 15 मिली एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है। ये करंट 15 मिली एम्पियर का जब इस जंक्शन पर रीच करेगा तो करंट डिवाइड होगा, क्योंकि ये दोनों लगे हुए हैं पैरेलल में, और पैरेलल में आपको पता है कि करंट डिवाइड होता है in the inverse proportion of resistance. तो रेजिस्टेंसेस का रेशो कितना है, टू इज टू वन। तो इसमें करंट होगा टू पार्ट्स और इसमें वन पार्ट। तो इसके तीन पार्ट्स करेंगे 15 मिली एम्पियर के, इसको दो पार्ट्स देंगे, मतलब इसमें फ्लो होगा 10 मिली एम्पियर का करंट और इसमें 5 मिली एम्पियर का। तो हर ब्रांच का करंट मिल गया। ये दोनों करंट फिर से एडअप होकर इसमें भी 15 मिली एम्पियर का करंट फ्लो होगा। और करंट बह रहा है ए टू बी, इसका मतलब ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, हायर पोटेंशियल और ये लोअर पोटेंशियल। और अब लगा देंगे किरचॉफ का लॉ। मैं इस रास्ते से जाने वाला हूँ, ए से बी थ्रू, नाम रख देते हैं इसके A B C D, A B C, और ये भी बी हो गया है, कैपिटल बी है, मतलब ए बी सी। इस पाथ के लिए मुझे इक्वेशन लिखना है ए बी सी बी। तो यहाँ खड़े हो जाते हैं, यहाँ पोटेंशियल मान लेते हैं V A. Potential difference find करना है और बी के बीच, ए का पोटेंशियल वी ए सपोज कर लिया। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ क्या आएगा, ड्रॉप, करंट की डायरेक्शन में आता है ड्रॉप, यानी पोटेंशियल डिफरेंस को हम नेगेटिव साइन के साथ में लिखेंगे। और यहाँ ये करंट है मिली एम्पियर में, रेजिस्टेंस है किलो एम्पियर में, तो मिली मतलब ten to the power minus three और किलो मतलब टेन टू दी पावर थ्री, ये कैंसिल हो जाते हैं, मतलब इनको लेने की भी ज़रूरत नहीं आपको, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई कर लेना चाहिए। फाइव इंटू फिफ्टीन मतलब सेवेंटी फाइव का ड्रॉप, ड्रॉप का मतलब एनर्जी लॉस, इधर सेवेंटी फाइव का ड्रॉप आया। फिर यूं जा रहे हैं, इधर कितने का ड्रॉप आएगा, तो किलो मिली भूल जाओ आप, फाइव इंटू टेन मतलब फिफ्टी का फिर से ड्रॉप, करंट की डायरेक्शन में ड्रॉप। और फिर इधर भी ड्रॉप आएगा, करंट कितना है five milli ampere, sorry fifteen milli ampere, और ये है टेन, तो ये वन फिफ्टी, वन फिफ्टी का ड्रॉप। और कहाँ रीच कर गए, बी पर। हमको चाहिए पोटेंशियल डिफरेंस वी ए, इसको इधर लाते हैं और इन तीनों को उधर ट्रांसपोज कर देते हैं। तो डेढ़ सौ और पचास मतलब कितना हुआ, दो सौ, दो सौ पिछहत्तर, टू सेवेंटी फाइव वोल्ट। ये इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 275 वोल्ट। तो आसान सा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहे हैं। The maximum error in the measurement of resistance, current and time for which current flows in the electrical circuit are 1, 2 and 3% respectively. The maximum percentage error in the detection of the dissipated heat will be. तो क्वेश्चन वैसे एरर एनालिसिस से है, पर क्योंकि इसमें जो इक्वेशन यूज होगा वो किसका होगा, हीट प्रोड्यूस्ड का। आपको मालूम है क्या पूछा हुआ है हमसे, the maximum error in the measurement of resistance, current and time for which current flows in the electrical circuit are 1, 2 and 3%. Maximum percentage error in the detection of dissipated heat. तो मैं आपको याद दिलाता हूँ, यहाँ जो रेलेवेंट फॉर्मूला होगा वो होगा आई स्क्वायर आर टी। बहुत सारे फॉर्मूले होते हैं हीट प्रोड्यूस्ड के, यहाँ ये लगेगा। और हमसे पूछा है इसमें मैक्सिमम परसेंटेज एरर, तो सीधे आपको ऐसी इक्वेशन बना लेनी चाहिए, delta H by H into hundred percent, ये हमको फाइंड आउट करना है। इधर क्या होगा, तो आपको पता होगा क्या करते हैं, लॉग लेकर डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो ये दो तीनों टर्म्स जो हैं वो सेग्रीगेट हो जाएंगी। पहली टर्म जो आएगी वो आएगी 2, इसको मैं कैपिटल आई कर देता हूँ, 2 delta I by I into hundred percent. Exam में तो ये भी सब नहीं करना, आप मेंटली उसको सॉल्व कर सकते हैं। प्लस क्या आएगा, del R by R into hundred percent, और तीसरी टर्म आएगी टी की, delta T upon T into hundred percent. तो एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है, तो बस आपको क्या कर देना है, आपको चाहिए ये, तो ये भी लिखने की ज़रूरत नहीं, सीधे आप क्या देखो 2, ये पावर सामने आ जाएगी, तीनों टर्म्स के बीच एडिशन का साइन आता है क्योंकि मैक्सिमम परसेंटेज एरर हमसे पूछी हुई है। 2 इंटू परसेंटेज जो एरर है ये किसमें है, कितनी है, करंट में, तो सेकेंड नंबर पर करंट है, मतलब ये होगा two, two into two percent plus फिर रेजिस्टेंस में कितना 1%, तो ये आ जाएगा 1 प्लस टाइम में, टाइम में कितनी है 3, बस इन तीनों टर्म्स को हमको ऐड कर देना है। 4 प्लस 1 और 3 यानी 8% का आएगा maximum percentage error in the heat produced, यानी इसका आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन करते हैं, क्या बोला है, in the potentiometer arrangement. Potentiometer अब सिलेबस में नहीं है, पर आसान सा क्वेश्चन है, फिर भी डिस्कस कर लेते हैं ना। Potentiometer arrangement, a cell of EMF 1.20 volt gives a balance point at 30 centimeter length of wire. तो आपको फॉर्मूला याद आया होगा क्योंकि बोर्ड एग्जाम में तो है अभी ये सिलेबस में, आपको पता होगा जब हम बैलेंस करते हैं किसी सेल के ईएमएफ को तो इस तरह की इक्वेशन होती है। के क्या है, पोटेंशियल ग्रेडियंट, और एल है बैलेंसिंग लेंथ। तो पहले क्या बोला हमसे, 1.20 वोल्ट के ईएमएफ वाले सेल को बैलेंस किया, बैलेंसिंग लेंथ कितनी मिल रही है, 36।
ये पहली बात। फिर क्या बोला है, this cell is now replaced by another cell of EMF 1.8 volt के सेल को अब बैलेंस किया। The difference in balancing length of potentiometer wire in the above conditions will be. तो ये थी पहले बैलेंसिंग लेंथ, अब कितनी होगी पहले ये फाइंड कर लेते हैं। ऐसी दो इक्वेशंस बनाएंगे, डिवाइड कर देंगे, के कैंसिल, ट्वेल्व बाय एटीन मतलब कितना हो गया two by three is equal to thirty six by x. ये नई बैलेंसिंग लेंथ, तो ये 18 बार कैंसिल होकर एक्स आ गया कितना 54। और हमसे पूछा है डिफरेंस, ये नई बैलेंसिंग लेंथ और ये पुरानी बैलेंसिंग लेंथ, तो कितना इसका डिफरेंस, 18 का टेबल आ रहा है, तो 18 ही इनके बीच का डिफरेंस है। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर है, बहुत ही आसान क्वेश्चन। अगला क्या बोल रहे हैं, टू आइडियल डायोड्स, आइडियल डायोड्स हैं, ये दो डायोड्स दिखाई दे रहे हैं, ideal diodes are connected in the network as shown in figure. The equivalent resistance between A and B is, ohm में हमको इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बताना है। अब यहाँ दिखाया हुआ है यह है पॉजिटिव टर्मिनल, ये सीधे कनेक्टेड है पी टाइप के साथ, यह है जंक्शन डायोड, पी एन डायोड, और पॉजिटिव इसके साथ कनेक्टेड है, मतलब यह है फॉरवर्ड बायस। और इधर देखें यदि ये नेगेटिव टर्मिनल है, ये सीधे जुड़ा है पी के साथ में, इसका मतलब ये है रिवर्स बायस में, और रिवर्स बायस में यदि वो आइडियल डायोड है तो उसका रेजिस्टेंस हो जाएगा इनफाइनाइट, इसका मतलब ये ब्रांच किसी काम की नहीं है, इसको मनी मन में हटा देंगे। और ये यदि फॉरवर्ड बायस्ड है आइडियल डायोड, मतलब इसका रेजिस्टेंस नेग्लिजिबल है, तो ये कंडक्टिंग वायर जैसा है, मतलब यही आपका सर्किट इस तरह से बनाया जा सकता है दोबारा। इसको हमने रीड्रॉ किया, ऐसा है हमारा सर्किट, सिंपल। यह है बी, यह है ए, और अब हमको इक्विवेलेंट बताना है ये कितने का है, यह है 20 ओम का और ये भी 20 ओम का है, तो ये दोनों कैसे हो गए पैरेलल में, और पैरेलल में आप जानते हैं इक्विवेलेंट कितना होता है, N resistors each of value R are connected in parallel, equivalent is R by N. तो 20 और 20 के दो, मतलब इसको हम रिप्लेस कर सकते हैं by a single resistor of 10 ohm, और यह है 15, तो जब इसको हमने रिप्लेस कर दिया कितने से, 10 से, तो इसके साथ में ये आ जाएगा सीरीज में कितने का, 15 ओम का, यानी इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा। अब सीरीज में दोनों सीरीज में तो रेजिस्टर्स ऐड हो जाते हैं, आंसर इज 25 ओम। तो ये इसका आंसर है, आसान question. Next, 8 copper wires of length L and diameter D are joined in parallel to form a single composite conductor of resistance R.
तो पहले एक वायर का, सिंगल वायर का रेजिस्टेंस हम लिखते हैं, कितना होता है वो, rho L upon A, rho resistivity, L उसकी लेंथ और एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, और आर मतलब डी बाई टू, यानी ये हो गया डी स्क्वायर और ये हो गया फोर एल। ये तो एक वायर का रेजिस्टेंस है। ऐसे आठ वायर्स को पैरेलल में ज्वाइन किया है तो इक्विवेलेंट मिल रहा है हमको आर। ये सिंगल वायर का रेजिस्टेंस, ये तो सिंगल वायर है। अब ऐसे एट रेजिस्टर्स, आठ रेजिस्टर्स इस तरह के जब कनेक्ट किए तो इक्विवेलेंट मिला आर। और आपको जैसा मैंने पहले क्वेश्चन में बोला आपसे कि आर वैल्यू के एन रेजिस्टर्स को यदि पैरेलल में कनेक्ट करते हैं तो इक्विवेलेंट होता है आर बाय एन। तो इसमें एट से डिवाइड कर देंगे तो हमको ये मिलेगा, तो four rho L upon eight pi D square, ये हमको गिवन है। अब आगे क्या बोल रहे हैं, if a single copper wire of length two L have the same resistance as R, एक नया रेजिस्टेंस, दूसरा single copper wire, single copper wire की अब बात कर रहे हैं, सिंगल कॉपर वायर उसका भी रेजिस्टेंस आर है और कॉपर के ही दोनों हैं, ये भी कॉपर के थे वो भी कॉपर के हैं, रेजिस्टिविटी तो अभी भी रो ही रहेगी। लेंथ कितनी है उसकी, टू एल, लेंथ है टू एल, और क्या बोला है, then its diameter will be, diameter हमको फाइंड आउट करना है, ये फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। रो लेंथ कितनी, टू एल, और ये फोर भी आएगा यहाँ क्योंकि डायमीटर की टर्म्स में बात हो रही है, पाई डी डैश स्क्वायर, तो ये डी डैश हमको फाइंड आउट करना है और दोनों को इक्वेट कर देते हैं क्योंकि ऐसे एट कॉपर वायर्स का रेजिस्टेंस ये है और ये सिंगल कॉपर वायर का रेजिस्टेंस है, दोनों बराबर हैं और दोनों बराबर हैं तो बस थोड़ा सा सॉल्विंग वॉल्विंग करनी पड़ेगी। रो कैंसिल आउट, एल भी कैंसिल, ये फोर भी कैंसिल, फिर ये पाई कैंसिल आउट हो गया और इक्वेट कर रहे हैं आप, तो इधर कितना आया one by eight D square, ये बचा, और इधर क्या बचेगा, ये two two upon D dash square, D dash square, D dash निकालना है आपको, D dash square will be, इसको उधर ले गए तो सिक्सटीन डी स्क्वायर हुआ ये, और स्क्वायर रूट लेने पर ये डी डैश की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर डी, यानी कितना हो गया डायामीटर, पहले कितना बोला था उसने स्मॉल डी, तो अब कितना हो जाएगा फोर स्मॉल डी, यानी यहाँ आएगा फोर क्योंकि डी ऑलरेडी लिखा हुआ है। तो ये इसका आंसर है, आसान है ये भी। अगला question, in the given figure the value of V naught will be, कहाँ है वी नॉट, ये इसकी वैल्यू बतानी है, जिसको हम सॉल्व करेंगे नोडल मेथड से। तो मेथड भी आप समझने की समझने की कोशिश करना।
आसानी से इसको नोडल मेथड से सॉल्व किया जा सकता है। ये ग्राउंडिंग किया हुआ है, मतलब इसका पोटेंशियल है ज़ीरो, पहली बात। और इस पॉइंट का पोटेंशियल कितना होगा, वी नॉट, इसका भी कितना होगा वी नॉट, और इसका भी पोटेंशियल कितना होगा वी नॉट। पर जब हम यूँ जाएँगे, ज़ीरो से इधर जाएँगे, तो इसका पोटेंशियल कितना होगा, तो ये होगा टू वोल्ट। ये कितना होगा, ये होगा फोर वोल्ट, और ये कितना होगा, ये होगा सिक्स वोल्ट। इस तरह यहाँ पर हमने ये इन पॉइंट्स के पोटेंशियल्स, एब्सोल्यूट पोटेंशियल्स लिख लिए। और अब नोडल मेथड का मतलब यह है कि इस नोड की बात कर रहे हैं हम, मान लेते हैं कि इधर करंट फ्लो हो रहा है, इधर करंट फ्लो हो रहा है इस वाली ब्रांच में, इसमें इधर हो रहा है, इसमें इधर हो रहा है। और आपने के सी एल में पढ़ा होगा कि सभी करंट्स का अल्जेब्रिक सम ज़ीरो होगा। अब इसमें करंट कितना होगा, डायरेक्शन से कोई फर्क नहीं पड़ता, आप कोई भी डायरेक्शन ले सकते हैं। हम इस नोड की बात कर रहे हैं, इस नोड पर सभी करंट्स का अल्जेब्रिक सम हमको ज़ीरो कर देना है, तो ये आराम से सॉल्व हो जाएगा। अब बताओ कि यहाँ पर ये करंट कितना है, इसमें जो करंट फ्लो हो रहा है वो कितना है। करंट यूँ दिखाया आपने, मतलब ये टू और वो वी नॉट, ये तो होगा पोटेंशियल डिफरेंस, और रेजिस्टेंस कितना है, one kilo ohm, one kilo ohm. तो ये हो गया ये वाला करंट आई वन। फिर ये कितना होगा आई टू, यदि बोलें तो इधर भी करंट यूँ शो किया है, मतलब four minus V naught, four minus V naught upon one kilo ohm, ये हो गया। तीसरा करंट ये आई थ्री कितना होगा, आई थ्री क्या होगा, आई थ्री हो जाएगा six minus V naught, six minus V naught upon one kilo ohm. तीनों वन किलो ओम के रेजिस्टेंस हैं, तो इन सब करंट्स का अल्जेब्रिक सम जीरो। ये लगाया हमने K C L, Kirchhoff's current law, सबको पता है समेशन आई जीरो होता है किसी भी जंक्शन के लिए या नोड के लिए। तो ये वन किलो ओम तो कॉमन आकर जीरो हो गया, ये तो बचता क्या है, two minus V naught plus four minus V naught plus six minus V naught equals to zero. ठीक, कितना हुआ, छः और छः बारह, minus three V naught equals to zero, and so V naught comes out to be four volt. तो ये इसका आंसर है, फोर इसका आंसर हो गया। इसको कहते हैं नोडल मेथड। तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। अगला, in the current, the current I in the given circuit will be. तो जैसे ही आपने इसको देखा आपको याद आ गया होगा कि ये तो बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज है। <coughs> यह है बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज। और यदि ये बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज है तो क्या करेंगे, इसको हटा देंगे।
मनी मन में इसको हटा देंगे। तो ये चार और ये चार ऊपर वाला, ये रेजिस्टेंस वन और टू, ये दोनों कैसे हो जाएंगे सीरीज में, यानी आठ, और ये तीसरा और चौथा भी सीरीज में होगा, वो भी कितना हो जाएगा आठ, मतलब आठ ओम और आठ ओम के दो रेजिस्टर्स किस तरह कनेक्टेड हैं पैरेलल में, यानी इक्विवेलेंट कितना हुआ, इक्विवेलेंट हुआ फोर, क्योंकि आठ आठ के दो मतलब फोर, और ये कितना है, ये है फोर्टी वोल्ट, जो सप्लाई लगी हुई है वो फोर्टी वोल्ट की है। तो फिर से इसको रिड्यूस करके सिंगल रेजिस्टर फोर में बदला हमने, और फोर्टी वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस है, पोटेंशियल डिफरेंस है। तो करंट कितना है, यही हमसे पूछा था। ये जो करंट बैटरी से ड्रॉ हुआ है वो हमसे पूछा गया था। तो बस I is equal to V by R, मतलब फोर्टी बाय फोर, यानी टेन एम्पियर का करंट इस सर्किट ने बैटरी से ड्रॉ किया है। तो the current in the given circuit will be, तो आंसर क्या हो गया, ये हो गया आंसर ए इज करेक्ट। तो अभी अगला question, resistance are connected in a meter bridge circuit as shown in figure. The balancing length L1 is 40 centimeter. Now an unknown resistance X is connected in series with P. A new balancing length is found to be 80 centimeter measured from the same end. Then the value of X will be in ohm. तो ये मीटर ब्रिज दिखाया हुआ है, AC ये है मीटर ब्रिज का, वो वन मीटर लॉन्ग वायर, और ये दो गैप्स, लेफ्ट गैप में लगा हुआ है फोर ओम का रेजिस्टेंस, और बैलेंसिंग लेंथ कितनी मिली है पहली बार फोर्टी सेंटीमीटर, तब ये कितना हो जाएगा सिक्सटी सेंटीमीटर, क्योंकि ये वन मीटर लॉन्ग वायर होता है। तो एक इक्वेशन बना लेते हैं, P कितना है, P है फोर, तो P अपॉन Q, ये बैलेंस ब्रिज है तो P अपॉन Q ये होगा फोर फोर्टी अपॉन सिक्सटी, मतलब टू बाय थ्री, तो P upon Q is equal to two by three, तो Q निकल आया यहाँ से, कितना हो गया ये सिक्स ओम के बराबर। ये तो पहली कंडीशन में। अब क्या किया, अब यहाँ P के साथ एक अननोन रेजिस्टेंस X सीरीज में जोड़ दिया, मतलब ये कितना हो जाएगा four plus X, four plus X, ये नया रेजिस्टेंस अपॉन सिक्स, तो अब बैलेंसिंग लेंथ कितनी हो गई है, वो हो गई एटी, तो एटी बाय हंड्रेड, तो इसको x के लिए सॉल्व कर देना है बस, four plus x equals to कितना हो जाएगा ये अड़तालीस, मतलब फोर एटी बाय हंड्रेड, और ये जीरो कैंसिल, फोर्टी एट बाय टेन यानी फोर पॉइंट एट, यानी x is point eight ohm, x is point eight ohm. तो ये इस क्वेश्चन का आंसर होना चाहिए। तो अब next question, The effective current I in the given circuit at very high frequencies will be. तो दिखने में बहुत डरावना क्वेश्चन है, कैपेसिटर्स भी हैं, इंडक्टर्स भी हैं। हमसे पूछा क्या है? हमसे पूछा है इफेक्टिव करंट आई, मतलब ये आई की वैल्यू हमसे फाइंड आउट करवाई है। तो एक प्रॉपर्टी आपको पता होगी, आपको एक प्रॉपर्टी पता होगी, एसी का निशान लगा हुआ है। एक्चुअली ये क्वेश्चन है एसी सर्किट्स का, पर CURRENT ELECTRICITY के कंसेप्ट से ही सॉल्व होगा। आपको बस इतना पता होना चाहिए, और पता होगा भी कि इसे कहते हैं इंडक्टिव रिएक्टेंस, इंडक्टर का रेजिस्टेंस, ओमेगा एल ओम। तो ये होता है two pi F L. Inductor current flow का जो ऑपोजिशन करता है, ऑपोज करता है करंट फ्लो को, जिस प्रॉपर्टी से, उस प्रॉपर्टी को कहते हैं इंडक्टिव रिएक्टेंस। ये आपने एसी में पढ़ा हुआ है। तो यह है इंडक्टिव रिएक्टेंस। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बस आपको ये पता होना चाहिए। और दूसरा कैपेसिटिव रिएक्टेंस, कैपेसिटिव रिएक्टेंस वो कितना होता है, तो वो आपको पता होगा। कैपेसिटिव रिएक्टेंस को डिनोट करते हैं एक्स सी से, और वो होता है वन अपॉन ओमेगा सी, और omega S two pi F, F is frequency in hertz, two pi F C ohm. तो यह है एक्स एल और यह है एक्स सी। अब यहाँ बात हुई है हाई फ्रीक्वेंसीज पर। हाई फ्रीक्वेंसी मतलब क्या? एफ बहुत ज़्यादा है हाई फ्रीक्वेंसीज पर, मतलब एफ इज टू लार्ज। तो एफ यदि बहुत ज़्यादा है तो एक्स एल कैसा होगा? बहुत ज़्यादा होगा, मतलब हाई फ्रीक्वेंसीज के लिए एक्स एल हो जाएगा इनफाइनाइट। मतलब क्या होगा? इन्फिनिटी होने का मतलब वो तो ओपन सर्किट जैसा काम करेगा, मतलब उस ब्रांच में जिसमें ये लगा होगा इंडक्टर, उसमें से हाई फ्रीक्वेंसीज का सोर्स, हाई फ्रीक्वेंसी का सोर्स लगाने पर उसमें से करंट ही फ्लो नहीं होगा। और हाई फ्रीक्वेंसी पर एक्स सी कैसा हो जाएगा? तो एफ बहुत ज़्यादा है यानी बहुत कम, तो ये लगभग हो जाएगा ज़ीरो, मतलब कंडक्टर जैसा काम करेगा वो। बस इतना सा काम आपको कर देना है। क्या करना है? हाई फ्रीक्वेंसी का सोर्स यदि लगाया है तो इंडक्टर को हटा दो और एक्स सी को भी हटाओ, पर उसकी जगह कंडक्टर लगा दो। मतलब बस इसको यहाँ कंडक्टर लगा देते हैं, जहाँ जहाँ कैपेसिटर है वहाँ एक कंडक्टर मान लो। ये कंडक्टर हो गया, ये भी कंडक्टर जो ग्रीन से मैंने दिखाया हुआ है, ये भी कंडक्टर, ये भी और ये भी, ये सब कंडक्टर्स बन गए। और जिन ब्रांचेस में इंडक्टर्स लगे हुए हैं उनको हटा ही दो, मतलब अब ये सर्किट में है ही नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, इधर भी इंडक्टर ही लगे, इधर भी कैपेसिटर है यानी कंडक्टर हुआ। तो अब ये सर्किट आराम से आराम से आप सिर्फ रेजिस्टर्स के साथ में बना सकते हैं। तो इधर क्या दिख रहा है आपको, ये चार और ये चार, ये फोर ओम और ये फोर ओम, ये दो रेजिस्टर्स फोर ओम के। फिर इस ब्रांच में, ये ब्रांच ये तो है ही नहीं अब, इस ब्रांच में वन ओम लगा हुआ है तो ये हुआ वन ओम, और इधर लगा हुआ है ये टू ओम का रेजिस्टर। तो रिड्यूस हो गया आपका डायग्राम किसमें, सिर्फ रेजिस्टर्स नेटवर्क में। तो इस तरह का नेटवर्क बना लेंगे। और अब ये आपको सॉल्व करना बहुत आराम से आता है। क्या मालूम है आपको, ये दो रेजिस्टर यदि पैरेलल में है तो इन दोनों की जगह क्या आ जाएगा, एक सिंगल रेजिस्टेंस, कितने का, फोर फोर के दो यानी टू, यानी बस बचा ये एक ओम लेफ्ट वाला, इधर लगा दिया आपने टू, और ये तो है ही टू का, ये सब हुए। और ये दो सौ बीस का सोर्स है, दो सौ बीस वोल्ट का सोर्स। तो बस दो और दो चार और एक पाँच, करंट चाहिए तो वोल्टेज टू ट्वेंटी अपॉन फाइव यानी फोर्टी फोर एम्पियर का करंट इस सर्किट में से फ्लो होगा। तो forty four is the correct answer. तो ये भी बहुत आसान है, बस ये प्रॉपर्टीज आपको पता हो और ये कुछ प्रॉपर्टीज रेजिस्टेंस का जब हम क्या करते हैं कॉम्बिनेशन, उसकी प्रॉपर्टीज यदि पता होती हैं तो आसानी से सॉल्व हो जाते हैं। तो अगला क्वेश्चन क्या बोला हुआ है, चार पाँच पाँच स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं, A B C D E, choose the correct answer from the options given below. ये बात हो रही है ड्रिफ्ट वेलोसिटी के बारे में। पहला क्या है, a drift, the drift velocity of electrons decreases with increase in temperature of conductor. तो मैं आपको याद दिला देता हूँ ड्रिफ्ट वेलोसिटी के फॉर्मूले। आपको पता है वी डी, वी डी होगा E into capital E upon M into tau, जिसमें टाउ क्या है, रिलैक्सेशन टाइम। ये माइनस साइन भी आता है यहाँ, ये सिर्फ मैग्नीट्यूड लिखना है हम उसका ड्रिफ्ट वेलोसिटी का, क्योंकि हमको देखना है कि टेम्परेचर के साथ ड्रिफ्ट वेलोसिटी इलेक्ट्रॉन्स की किस तरह बदलती है। तो टेम्परेचर जब हम राइज करेंगे, टेम्परेचर राइज करने पर क्या होगा, ये टाउ कम हो जाता है, जो कोलिजन्स होंगे वो जल्दी जल्दी होंगे, तो बिटवीन टू कोलिजन्स टाइम कम लगेगा, रिलैक्सेशन टाइम डिक्रीज हो जाएगा, और इसके डिक्रीज होने से वी डी भी डिक्रीज हो जाएगा। और यही बात शायद फर्स्ट स्टेटमेंट में लिखी हुई है, the drift velocity of electrons decreases with increase in the temperature of conductor, मतलब ये ऑप्शन तो सही है। फिर तो ये गलत होगा, फिर द ड्रिफ्ट वेलोसिटी डिक्रीजेज ये नहीं हो सकता है, इसको हटा दिया। अब दूसरी किसके पर किसकी बात हो रही है, drift velocity is inversely proportional to area of cross section of a given conductor. तो एक फॉर्मूला और पता होगा आपको ड्रिफ्ट वेलोसिटी का, क्या है वो? I is equal to N E A V D. N free electron density, E electron का charge, A area of cross section उस वायर का, और वी डी है drift velocity, N E A V D. तो ये सही हो रहा है क्या? The drift velocity is inversely proportional to area of cross section of the given conductor. तो drift velocity area of cross section से क्या इनवर्सली प्रोपोर्शनल है? तो इसके इनवर्स प्रोपोर्शन होने के लिए हमको आई के बारे में कुछ पता होना चाहिए, तभी हम बोल पाएंगे। वैसे तो यहाँ दिख रहा है आपको वी डी होगा I upon N E A, तो ये तो दोनों पर डिपेंड करेगी, आई पर भी और ए पर भी। आई यदि स्टेडी है, स्टेडी करंट यदि फ्लो हो रहा होगा तब ये स्टेटमेंट सही होगा, नहीं तो ये गलत है, यानी ऑप्शन बी तो सही नहीं है। The drift velocity does not depend on the applied potential difference of the conductor, वो डिपेंड करती है वी पर, क्योंकि यहाँ पर इसको क्या लिख सकते हैं, V by L. V D is equal to, आपको पता होगा ई मतलब फील्ड, फील्ड की यूनिट क्या होती है, फील्ड की यूनिट होती, यूनिट होती है वोल्ट पर मीटर। एक और यूनिट होती है न्यूटन पर कूलम या फिर वोल्ट पर मीटर, उससे ये याद आ जाता है, ऐसा याद आ जाता है हमको एम एल इंटू टाउ। तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी तो डिपेंड करती है पोटेंशियल डिफरेंस पर, यानी ये ऑप्शन भी गलत है। और दो दो ऑप्शंस की बात हुई है, मतलब इसको सही होना ही चाहिए। The velocity of electron is inversely proportional to length. The drift velocity of electron is inversely, इसमें दिख रहा है inversely proportional to length of conductor, मतलब A and D are correct, A and D only, यानी ऑप्शन बी इज करेक्ट, ये इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या बोला, in the given figure of metre bridge experiment the balancing length AC corresponding to null deflection of galvanometer is 40 centimeter. यह है 40 centimeter. If the radius of the wire AB is doubled, will be in centimeter. तो अभी बैलेंसिंग लेंथ 40 मिल रही है, और यदि क्या किया हमने इस वायर के रेजिस्टेंस को क्या कर दिया डबल, मीटर ब्रिज का जो एक मीटर लंबा वायर होता है उसका रेजिस्टेंस यदि क्या कर दिया डबल, तो फिर बैलेंसिंग लेंथ क्या होगी, तो वो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, उससे इंडिपेंडेंट होती है, यानी still it will be 40 centimetre. तो थ्योरेटिकल था क्वेश्चन। अगला question, as shown in figure in steady state the charge stored in capacitor is. तो वैसे तो ये कैपेसिटर का क्वेश्चन है, पर करंट में इसको सॉल्व किया जाता है। स्टेडी स्टेट क्या होती है? स्टेडी स्टेट मतलब जब ये फुल्ली चार्ज हो जाएगा कैपेसिटर, और यदि ये फुल्ली चार्ज हो जाएगा तो इस वाली ब्रांच में से कोई करंट फ्लो नहीं होगा, तो इन ब्रांचेस इसमें से करंट ड्रॉ होगा और इसमें सब कुछ नहीं बहेगा, करंट इस तरह फ्लो करेगा, इस तरह फ्लो होता हुआ वापस चला जाएगा। तो ये जो आपको ऊपर वाला जो आपको दिख रहा है डब्बा, उसके लिए आप करंट फाइंड आउट कर लो सबसे पहले। तो करंट कितना होगा, तो वोल्टेज कितना है 10, और फिर क्योंकि एक ही सिंगल पाथ है यानी ये दोनों कैसे हैं सीरीज में, यानी 110 ओम, ये आ गया एम्पियर में करंट, ये आ गया एम्पियर में करंट। तो पोटेंशियल डिफरेंस इसके अक्रॉस कितना होगा, यदि मैं इसको लिखता हूँ एक्स और इसको वाई, तो करंट कितना है टेन बाय हंड्रेड एंड टेन, मतलब वन बाय इलेवन एम्पियर। तो वन बाय इलेवन एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, रेजिस्टेंस कितना है 100, इसका मतलब पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, वो पोटेंशियल डिफरेंस होगा आई आर का फॉर्मूला लगाना है, मतलब हंड्रेड बाय इलेवन वोल्ट। तो ये होगा पोटेंशियल डिफरेंस और यही अपीयर होगा इसकी प्लेट्स के बीच में, क्योंकि अब करंट तो फ्लो नहीं हो रहा है, फुली चार्ज हो गया है, तो कोई ड्रॉप वॉप इधर नहीं आएगा इसमें, यानी यही पोटेंशियल डिफरेंस इसके अक्रॉस अपीयर होगा। और हमसे पूछा क्या है, चार्ज। तो कैपेसिटर के बारे में आपको पता होगा Q is equal to होता है CV, और C कितना है, कैपेसिटी है 1.1 point one into ten to the power minus six, ये है कैपेसिटी। और वोल्टेज कितना है, वोल्टेज है हंड्रेड बाय इलेवन। तो आंसर किस में आएगा, आंसर तो अभी आएगा कूलम में। ये डेसिमल पॉइंट हटाएँ तो एक जीरो कम कर देते हैं इसमें से, और ये 11 से 11 कैंसिल हो गया, मतलब ये आ गया ten into ten to the power minus six coulomb. और ये ऑलरेडी यहाँ दिया हुआ है factor ten to the power minus six, यानी यहाँ इसको हमको फिल करना पड़ेगा बाय 10। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर हुआ। अगला क्या है, two sources of equal EMFs are connected in series, this combination is connected to an external resistance R. Two sources of equal EMFs, मतलब ये हुआ, ये पहला वाला और ये दूसरा वाला, ये दो सोर्स इक्वल ईएमएफ वाले सोर्सेस को सीरीज में कनेक्ट किया। This combination is connected to an external resistance, external resistance R, इसके साथ कनेक्ट किया इसको। The internal resistance of the two sources R one and R two, R one and R two, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस आर वन, इसका आर टू, ये इंटरनल रेजिस्टेंसेस हो गए सोर्सेस के। The internal resistances of the two sources are R one and R two, R one greater R two. If the potential difference across the source of internal resistance R1 is 0, then the value of R will be. तो हम तो करंट निकाल लें, करंट कितना होगा इस सर्किट का, तो करंट होगा ईएमएफ, दोनों सीरीज में लगे, मतलब ये हो गया two E upon total resistance, मतलब R one plus R two plus capital R.
ये हो गया करंट। और अब क्या बोला है, potential difference across the source of internal resistance R one is zero. इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है। अब पोटें क्योंकि ये कैसे सेल है, डिस्चार्जिंग सेल, और डिस्चार्जिंग सेल्स के लिए हम जानते हैं ई माइनस आई आर, ये होता है पोटेंशियल डिफरेंस। इसको जीरो से इक्वेट कर देना है, बस इसमें वैल्यू डाल देना है। ई इज इक्वल टू हो जाएगा आई आर, और आई ये रखा हुआ है हमारे पास, two E upon R one plus R two plus capital R, और क्या आएगा कि सेल की बात हुई है वन वाले की, यानी यहाँ आएगा आर वन। बस इसको सॉल्व कर देना है। तो कितना हुआ ये two R one equals R one plus R two plus R. हमको फाइंड क्या करना था, आर की वैल्यू। तो आर बराबर क्या हो जाएगा, इसको इधर ले जाएं तो R one minus R two, ये इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, R one minus R two. बस सावधानी से करें तो ये हमको आंसर मिल जाएगा, R one minus R two is the correct answer. Next question, in meter bridge experiment for measuring unknown resistance S, ये मेजर करना है, एस जो लेफ्ट गैप में लगा हुआ है। The null point is obtained at a distance of 30 centimeter from the left side as shown at point D. यहाँ जॉकी जुड़ी हुई है, ये बैलेंसिंग पॉइंट हुआ 30 सेंटीमीटर पर लेफ्ट एंड से। और आर दिया हुआ है हमको 5.6 kilo ohm, kilo ohm. Then the value of unknown resistance S will be, तो बहुत ही आसान है, S अपॉन 30 या S अपॉन उसको ले लें 5.6 किलो ओम, बस ये ध्यान रखें किलो ओम में है, तो आंसर पर ओम में पूछा हुआ है तो किलो ओम है, ये ध्यान देंगे। किलो का मैंने बना दिया ये ohm. S upon S upon 5.6 into ten to the power three ohm, और इधर क्या आएगा थर्टी अपॉन सेवेंटी यानी थ्री बाय सेवन। और वैल्यू किसकी निकालनी है, एस की, तो एस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है, three into fifty six into ten to the power three upon seven into ten. तो ये कुछ सॉल्व होगा क्या, आता है कि ये इसके पहाड़े में सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, आठ हुआ ये, तो हुआ चौबीस into ten to the power, एक दस भी कम हो गया, ten to the power two, इसको टेन से डिवाइड करें और इसको टेन से मल्टीप्लाई कर दें, तो वापस ये बन गया टू पॉइंट फोर किलो ओम। फिर आंसर शायद होना चाहिए था किलो ओम में, आप देख लेना, नहीं तो पूरा लिखना पड़ेगा, बस ये है। तो 2.4 इसका आंसर हो जाएगा, तो इजी है। तो अब नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे जिसमें 23 के क्वेश्चंस लेंगे और यदि इसमें कुछ छूटे हैं तो वो भी हम सॉल्व कर लेंगे। तो बस आप कनेक्ट रहो। मेरी कोशिश है कि JEE MAIN के पहले और NEET के पहले, NEET और जेई दोनों के Previous year questions मैं आपके साथ में डिस्कस करूं। Thank you very much.